आज की वीडियो में तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर करेंगे कोई भी अगर आप प्रोड़क्त लेने जा रहे हैं नाया प्रोड़क्त तो तीन इंपॉर्टेंट टिप्स को ध्यान में रखकर आप प्रोड़क्त को खरीदी किजिएगा तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चनल पर नए है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूले और वैसे लाइक और शेयर करके अपने फ्रेंड्स के साथ हमारे चनल को जरूर सपोर्ट कीजिएगा तो मैं कहरा था कि 3 important tips दूँगा इस वीडियो में तो वीडियो end तक जरूर देखेगा तो सबसे पहला tip हम जानेंगे warranty, warranty of the product, very important आज के जमाने में अभी के चनरेशन में इतने सारे competition हो गया है, इतने सारे नए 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 ब्रैंड सारा है मार्केट में तो कौन सा brand लेना है और अगर आप इस brand पर ट्रस्ट करते है तो वो actual में warranty देता है या नहीं, पहला क्या होता था, actually around 2-3 years warranty या फिर 5 years warranty वो भी competition रहता था कि ये product या फिर ये particular brand इतने साल warranty देता है तो generally अच्छा होगा करके, लेकिन आज कल क्या हुआ है because of the competition and नए नए products में भी अलग-अलग variants आ रहा है, everyday, every month, every week change हो रहा है तो इसके वज़े से ज्यादा warranty नहीं मिलता है, तो minimum या फिर कही maximum warranty ही around 1 year तक मिल जाता है, तो ऐसे मैं आपको smart decide करना है कि काउन सा product ले, काउन से brand पर invest करें, तो सबसे पहले यहाँ पर, for example, अगर मैं अभी TV लेने जा रहा हूँ, तो यहाँ पर क्या होगा कि कोई भी TV brands आज कल देखिये, usually 1 year warranty देते हैं बस, और यहाँ पर problem क्या होता है, बस एक ही साल use करने के बाद ही problem start हो जाता है, ऐसे बहुत सारे मेरे पार examples से दे सकता हूँ, for example, मैरा friend जो है, वो 65,000 रुपीज देकर Sony brand का TV लिया था, तो unfortunately, unlucky कहिए, वो 1 year हुआ, 1 month हुआ है, तो यहाँ पर LED panel problem start हो गया है, मतलब कि ठीक से display नहीं आ रहा है, तो ऐसे मेरे वो service center को call करके, just 1 year and 1 month हुआ है लेकर, already LED panel कुछ ठीक से दिखाएने दरा है, कुछ problem होगा, display ठीक नहीं है, तो ऐसे मेरे वो service request लेकर घर आते हैं, आपको replace करना पड़ेगा, तो कितने में replace किया, 20,000 रुपीज लिया उसने, 65,000 रुपीज का TV था, तो 20,000 का panel replace किया, 20,000 देकर, तो ऐसे इतना costly हो जाता है, and warranty यहाँ पर cover नहीं करता है, तो अगर बहीं TV 2-3 years, at least warranty रहता, तो यहाँ पर वो 20,000 रुपीज खर्च नहीं करन पड़ता, तो ऐसे में save हो जाता मनी, तो जितना ज्यादा warranty, उतना ज्यादा better products रहेगा आजकल, क्यूंकि देखें, अगर एक company 5 years warranty offer कर रहा है, for example, अभी Samsung का eco bubble washing machine, जो की 3 years warranty on complete machine करके कहते है, just front door जो रहता है, वो front door का छोड़के, बाकि सारा complete machine जो है, वो 3 years warranty cover करता है, and उस के अंदर का जो motor रहता है, उसके लिए 10 years warranty करके बोलते है, तो at least ऐसा रहता है, तो क्या कर सकते है, 3 years तक machine में कुछ भी problem आता है, PCB में कुछ problem आता है, तो obviously वो free of cost replace कर देते है, तो ऐसे products पर अगर आप invest करेंगे, थोड़ा safe रहेंगे, तो ये एक very important point बोलना जाहता था, क् कि 5 to 10 years वाला warranty आज कल ज्यादा products में दिखने को नहीं मिल रहा है, especially television जो है market बहुत market हुआ है, और सिर्फ 60 Hz पैनल वाला ही ज्यादा बना रहा है, तो ऐसे में quality बहुत ही deteriorate हुआ है, पहले क्या हुआ था, अब actually मेरे घर में देखिया भी हम video con का एक TV लिये थे, around 7-8 years ago, यहाँ पर हमारे गर में देखकर ऐसे इतना अच्छा picture quality आपके TV में कैसा आता है, तो यहाँ पर important था कि 120 Hz पैनल और वो पैनल बिल्कुल बहुत बढ़िया अच्छा था, because of the brand हम जो देखते हैं अच्छा यार video con का लिया है, हमने तो LG Samsung का लिया है, बहुत ही अच्छा आता है, लेकिन जब यह video con का देखते हो, तो उनको कुछ अंदर ही लगता था, कि यह इतना better image quality कैसे देता है, LG Samsung से भी ज्यादा कैसे देखता है, मुझे भी ऐसा ही लगता है, लेकिन अफकोर्स देखने में तो बहुत अच्छा था, तो हमने around 8-9 years आज भी use कर रहे हैं वो TV, हल on होता था, TV off करने के बाद फिर से on नहीं होता था, तो ऐसे 5-6 बार on off करने के बाद फिर से on होके चलता था, तो ऐसे मैं problem के लिए technician को दिखा है, तो वो जब निकाला, तो मैं देखा कि, यहाँ पर मैं आपको picture भी दिखाता हूँ उसका, तो मैंने देखा कि उसमें LG का panel थ यूज किया था, मतलब कि LG का सबसे best panel तब का जो था, उसके वज़े से 120Hz effective refresh rate, बढ़िया image quality, अगर वहीं panels LG के TV में use करके quality देते तो बहुत ही बढ़िया रहता है, तो ऐसे देखे, ऐसे वीडियो कान है करके हम सोचते हैं क्या panel हो सकता है, इसमें कुछ आचा नहीं हो सकता ह लेकिन उसका quality भी जो है अंदर जो चासिस बना रहता है, वो बहुत बढ़िया quality का था and very heavy है वो TV, आजकल अगर आप TV ले रहे हैं तो ये खियात में से आराम से उठा सकते हैं, तो ऐसे quality कांप्रमाइज हुआ है, तो इसके वज़े से quality आप देखकर लीजिए सबसे पहला point The second point is, देखे अभी warranty ही नहीं मिल रहा है, सिर्फ one year warranty है, इससे ज़्याद नहीं देते हैं, अलग कि extended protection, service protection उसके लिए अलग से pay करके लेते हैं, तो ये actually कितना genuine है, and अगर आप कोई भी product ले रहे हैं तो आपके घर, यानि कि आपके location में उस brand का service है या नहीं, ये जान कर लेना है, क्योंकि बहुत सारे products क्या करते हैं, for example, अभी आज कल जादा online हम ले रहे है products, तो online अगर invest कर रहे हैं, तो वो कैसे warranty देते हैं, वहाँ पर reviews लिके रहेते हैं, आपके location से कोई review लिखा है या नहीं, वो आप देख सकते हैं, तो वो क्या कर रहे हैं, 3-4 months होने के बा location ही नहीं, तो कैसे attend करेंगे, तो इसलिए, at least, जो brand आप decide किया है लेने के लिए, उनका जो customer care रहता है, पहले लेने से पहले customer care को phone करके, आप पूछना कि आपके service, आपके location में service देते हैं या नहीं, अगर देते हैं, तो कैसे देते हैं, तो यह सारा चीज जानकर आप फिर invest कीजिए, ताकि at least, मैं कह रहा हूँ कि 3-5 years तक आप आसानी से वो product को अच्छी तरह से use, utilize कर सके, और बाद में आप कुछ नए products पर invest भी कर सकते हैं, तो एक मुझे ज्यादा लोग पूछ तेते question की, concept brand कर लेना है, of course, मैं कुछ videos भी बनाऊंगा कि concept brand का अच्छा quality देते ह है, यह सारा चीज उसके लिए बने रही है हमारे चनल पर, लेकिन मैं यह कह रहा हूँ कि कोई भी brand पर अगर आप invest कर रहे हैं, कोई भी product हो, home appliance हो, electronics हो, gadgets हो, warranty आपके location में देते हैं या नहीं, यह जानकर आप उस brand पर invest कीजिए, second point हुआ, तो third point क्या है कि brands, देखें, ज़् Sony का brand अच्छा रहेगा, LG का brand अच्छा रहेगा, Samsung का brand अच्छा रहेगा, MarkQ का brand अच्छा है, तो ऐसे है, अलग-अलग perceptions रहता है, कुछ लोगों को पूछिए, LG का अच्छा है, कुछ लोगों को पूछिए, LG का उनका problem आ गया है, home appliance, तो इसके लिए आप Samsung को switch किये, कुछ लोगों को Samsung का पूछिए, तो IFB को switch किये, तो ऐसे में, कौन सा actually brand जाना है, कौन सा safe रहेगा, तो इसके लिए आपको देखना है, specification of the product, कोई भी आप product अगर मान लिजिए, अभी TV माने डिसाइड कर लिया, Samsung का ये model ले रहा हो, तो model नंबर ज़रूर देखे, and model नंबर पर, अगर company website पर जाएंगे, तो वहाँ पर आपको manual and service specifications मिलेगा, तो specification में आप जाकर रेखे, कि actual में लिखा क्या है, actual में TV क्या provide करता है, तो ऐसे आप थोड़ा knowledge को बढ़ा कर product पर invest किजेगा, ना कि वो वाला TV लिए है, कुछ लोग, तो हम भी वही लेंगे, तो आच्छा रह लोगे market में, तो उसमें क्या होगा, कि better product रहेगा, तो जो version 1 में problems आयते, वो सब resolve करके version 2 में छोड़े रहते है, तो इसके वज़ा से, आपको क्या करना है, थोड़ा smart decision लेकर अच्छे products पर invest करना है, तो ये बहुत लोग मुझे पूछता है कि कैसे decide कर पाए कि यही product लेना है यही brand का, तो इसके लिए थोड़ा research करना ज़रूरी है, क्योंकि आज इतना competition है, धेर सारे models है, बहुत बहुत products अलगा लगा रहा है, तो इसके वज़ा से research का मतलब है कि product देखना, product का model number देखना, उसका specification देखना, और उसके बाद उसका reviews देखना कि लोग क्या कह रहे है इस product के बारे में, तो यह सारा चीज जानने के बाद ही, आप एक product पर invest कीजिए, hopefully ऐसे tips आपको पसंद आया होंगे, अगर है तो hit that like button, कुछ ना कुछ information मिला है आपको, तो don't forget to hit that like button, share कीजिए अपने friends के साथ, ता कि वो भी smart decision लेकर, अच्छे product घर लेकर आए, तो मिलता ह हूँ अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए, take care everyone, bye bye